अगर आप डूंगरपुर, बांसवाड़ा या उदयपुर से हैं तो आप इस कौशल रोजगार उद्यमिता मेला जो कि 17 मार्च को डूंगरपुर में होने वाला है उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब सभी का Skilled Youth Gurukul के इस एपिसोड में स्वागत है। डियर एस वाई जीएंस, इस वीडियो की थीम हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। ये एक रोजगार मेला जो कि राजस्थान सरकार के कौशल रोजगार एवं उद्यमिता विभाग द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाने वाला है। इसकी डेट 17 मार्च रहने वाली है और ये जो है वो डूंगरपुर में आयोजित होगा। इस वीडियो में हम डिटेल में इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये सूचना राजस्थान सरकार के सुजस ई बुलेटिन के 23 फरवरी 2023 गुरुवार के अंक में पृष्ठ 2 के ऊपर आपके सामने आप देख सकते हैं, यहाँ पब्लिश हुई है। अभी हम इसको डिटेल में जानने वाले हैं कि ये क्या स्कीम रहने वाली है और ये क्या रोजगार मेला जो है वो किस प्रकार रहने वाला है। तो बेसिकली ये जो रोजगार मेला है वो डूंगरपुर में जिला स्तरीय कौशल रोजगार एवं उद्यमिता मेला 2023, जिसका आयोजन 17 मार्च को होने वाला है, रहने वाला है। इसके अंदर इसका जो वेन्यू है, इसकी जो जगह है वो श्री भोगीलाल पांड्या राजकीय महाविद्यालय में आयोजित किया जाएगा। अब इस मेले के अंदर, जैसा कि हम वीडियो में पहले भी जान चुके हैं, डूंगरपुर, उदयपुर और बांसवाड़ा के जो कैंडिडेट्स हैं, मतलब तीन जिले जो हैं, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और उदयपुर, इन तीन जिलों के जो कैंडिडेट्स हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इस मेले के अंदर तीन जिलों की जो कंपनियां हैं उसके साथ में गुजरात की कुछ कंपनीज को भी इनवाइट किया गया है। अब इसका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा उसके लिए जल्दी ही जो सरकार है वो एक लिंक सबमिट, लिंक जो है वो पब्लिश कर देगी। उसके लिए नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आएगा और एक क्यूआर कोड भी जो है वो जारी किया जाना है। तो वो जैसे ही मुझे मिलते हैं एक नया वीडियो आपके लिए आ जाएगा। इस जॉब फेयर के अंदर उदयपुर, बांसवाड़ा और गुजरात की लगभग 50 कंपनियों को इनवाइट करने की सूचना जो है वो प्राप्त हुई है। साथ के अंदर जो डूंगरपुर का रोजगार कार्यालय है उसमें जो 6500 बेरोजगार युवा रजिस्टर्ड हैं उनके मोबाइल पर भी उनको एसएमएस के द्वारा सूचित किया जा रहा है, तो उनको तो सूचना मिल जाएगी। अब ऐसे कैंडिडेट्स जो डूंगरपुर, बांसवाड़ा और उदयपुर जिले से संबंध रखते हैं और इस मेले में रोजगार के लिए जाना चाहते हैं, उनके लिए जब भी इसका एक लिंक या क्यूआर कोड सरकार द्वारा जारी किया जाएगा, एक वीडियो अपलोड हो जाएगा। और इन 6500 कैंडिडेट्स के अलावा जितने भी आशार्थी हैं वो भी इस जॉब फेयर में इंटरव्यू देने के लिए जा सकते हैं।
इस वीडियो में इतना ही। अब जितने भी हमारे एस वाई जी एन या कैंडिडेट्स इस जॉब फेयर में जॉब के लिए जाने वाले हैं, उन सबको शुभकामनाएं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और हाँ, इसके जैसे ही कोई लिंक के क्यूआर कोड जारी होता है उस पर भी एक वीडियो आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा।